Dear student, hope you will be fine. आज हम जो भी हमने स्टडी किया है CONTROL STATEMENTS के बारे में, उनके बारे में हम कुछ प्रोग्राम्स देखेंगे और एनालाइज करेंगे कि उनको प्रोग्राम का आउटपुट क्या आएगा। तो सबसे पहला जो मेरा प्रोग्राम है वो है how many time C is printed. हम यहाँ पर इस प्रोग्राम को टेस्ट कर रहे हैं कि सी हमारा यहाँ पे कितनी टाइम प्रिंट होगा। सबसे पहले आपने क्या किया, फाइल को इंक्लूड किया, मेन फंक्शन क्रिएट किया। मेन फंक्शन क्रिएट करने के बाद में यहाँ पर आपने क्या किया, एक एक्स नेम का वेरिएबल बनाया। देखिए फिर हमने क्या किया, फॉर लूप क्रिएट किया। फॉर लूप में मैंने आपको ये बताया हुआ है कि जो पहला पार्ट है वो हमारा क्या दिखाता है, हमारे लिए इनिट एक्सप्रेशन दिखा रहा है। इनिट का मतलब क्या, हमें स्टार्ट कहाँ से करना है, ये हमारी कंडीशन होती है, ये हमें एंड पॉइंट दिखाता है। और अगर मैं एक्स प्लस प्लस की बात करूँ तो ये हमारा क्या होता है, अपडेट एक्सप्रेशन होता है। तो यहाँ पर if x is less than five तो आप क्या कर देंगे, इसे कंटिन्यू कर देंगे। It means ये पार्ट यहाँ से स्किप हो जाएगा और आप दोबारा यहाँ पर आ जाएँगे। तो देखिए इस प्रोग्राम की मैं ट्रेसिंग करता हूँ और सबसे पहले इसमें क्या वैल्यू है, x equal to minus one है, तो minus one is less than five है, कंटिन्यू हो जाएगा। यहाँ पर आपने क्या किया, प्लस प्लस किया, वैल्यू ज़ीरो हो गई। उसके बाद में फिर यहाँ पे क्या हुआ आपका, दोबारा कंटिन्यू हो गया। फिर इसके बाद में x की वैल्यू वन हो गई। तो now student इसके बाद में क्या होता है, जैसे ही x की वैल्यू वन होगी, अभी भी वैल्यू क्या है, लेस देन फाइव है, फिर यहाँ पर कंटिन्यू हो जाएगा, x की वैल्यू टू हो जाएगी, फिर यहाँ पर स्टेटमेंट चेक होगी, कंटिन्यू हो जाएगा, फिर x की वैल्यू थ्री होगी, कंडीशन चेक हुई, कंडीशन अभी भी ट्रू है, इफ़ पर आ गए, if check हुआ, कंडीशन ट्रू हो गई, कंटिन्यू हो गया। इसके बाद में फिर आपका x की वैल्यू फाइव फोर हो जाएगी, कंडीशन अभी भी ट्रू है, फिर ये कंटिन्यू हो जाएगा। जैसे ही x five होगा ये कंडीशन क्या हो जाएगी आपकी, देखिए ये कंडीशन तो यहाँ पे हमारे पास में ट्रू रहेगी, लेकिन ये कंडीशन हमारे पास में फॉल्स हो गई। तो हम किस पार्ट पर आ गए, एल्स पार्ट पर आ गए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये ब्रेक हो जाएगा। It means हम क्या आ गए, लूप के बाहर आ गए। तो सी आपका यहाँ पर एक बार भी प्रिंट नहीं होगा, यानी कि ज़ीरो टाइम्स यहाँ पे प्रिंट होगा सी, सी यहाँ पर प्रिंट नहीं होगा। इस प्रोग्राम को दोबारा देखिए, जब आप इस प्रोग्राम को रन कराएँगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो भी आपने स्टेटमेंट यहाँ पे लिखी है, that is print सी, वो यहाँ पर प्रिंट नहीं होगा। Now students अब हम एक दूसरा प्रोग्राम देखते हैं। देखिए इस प्रोग्राम में क्या लिखा गया है, how many times while loop is executed if a short integer is two byte wide.
देखिए यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि आपको ये बताना है कि वाइल लूप कितनी बार एग्जीक्यूट करेगा अगर मेरे पास में शॉर्ट इंटीजर जो है वो आपका टू बाइट का है। टू बाइट का मतलब क्या है, यहाँ पे eight plus eight that is equal to sixteen bit. Now student now students अब हम इस प्रोग्राम को देखते हैं। इस प्रोग्राम में सबसे पहले हमने क्या किया, फाइल को इंक्लूड किया, उसके बाद हमने यहाँ पे मेन फंक्शन बनाया, हमने फिर यहाँ पे एक आई नेम का वेरिएबल बनाया जिसमें हमने वन को सेव किया। अब यहाँ पर आपको ये बताना है कि वाइल लूप कितनी बार एग्जीक्यूट होगा अगर मैं इंटीजर की जगह पे शॉर्ट इंटीजर ले लूँ और वो टू बाइट्स का हो। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, आई की वैल्यू को प्रिंट कर रहे हैं। एक कैरेक्टर वैल्यू प्रिंट हो जाएगी क्योंकि हमने यहाँ पे परसेंटाइल सी लिया है, परसेंटाइल सी ये आई शो करेगा और यहाँ पे एक आई शो होगा। तो परसेंटाइल सी जो है वो इस आई के लिए है और परसेंटाइल डी जो है वो इस आई के लिए है। बाद में हम यहाँ पे आई प्लस प्लस कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम टेक्निकली थिंक करें तो देखिए जो भी हम यहाँ पे वेरिएबल बनाते हैं, जो भी हम यहाँ पे डेटा बनाते हैं, टाइप बनाते हैं, उसके साइज़ से और प्रिंटिंग से कुछ भी लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है कि लूप कितनी बार एग्जीक्यूट होगा, ये तो डिपेंड करेगा उसकी कंडीशन पर, ना कि वेरिएबल के साइज़ पर। तो यहाँ पर वेरिएबल का जो साइज़ है, जो टू बाइट है, चाहे आप यहाँ पे डबल ले लो, चाहे आप यहाँ पे फ्लोट ले लो, यहाँ पे यहाँ पे शॉर्ट इंटीजर कर दीजिए, लूप के रनिंग पे उसका कोई भी इफेक्ट नहीं होता है। तो स्टूडेंट्स हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर ये लूप आपका 155 टाइम्स चलेगा, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन जो है i is less than equal to 155, condition यहाँ तक आपकी ये ट्रू रहेगी, ठीक है। 156 जैसे ही हो जाएगा लूप, ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और लूप आपका यहाँ पे टर्मिनेट हो जाएगा, प्रोग्राम से हम बाहर आ जाएंगे। Now students अब हम यहाँ पे एक प्रोग्राम देखते हैं। Which statement is correct about the below program. आपको ये बताना है कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है इस प्रोग्राम के लिए, या फिर इसमें कोई एरर आएगी। देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पे क्या किया, फाइल को इंक्लूड किया, उसके बाद में हमने यहाँ पे मेन फंक्शन बनाया, हमने यहाँ पे दो वेरिएबल बनाए, एक हमने आई बनाया और एक हमने क्या बनाया, जे बनाया। आई में हमने 8 को सेव किया, जे में हमने 24 को सेव किया।
अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, if I equal to eight and and if j equal to twenty four. अगर आई आपका एट के इक्वल है और जे आपका ट्वेंटी फोर के इक्वल है तो यहाँ पे आप इसको प्रिंट कर दीजिए। देखिए यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पे एक्सप्रेशन सिंटैक्स एरर आएगी इस प्रोग्राम में। क्यों? देखिए मैंने आपको ये बताया हुआ है कि इफ़ के इनसाइड जो इफ़ का जो प्रॉपर सिंटैक्स है उसमें हम क्या यूज़ करते हैं, इफ़ के इनसाइड हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, कंडीशन यूज़ करते हैं। कंडीशन हमें या तो ट्रू आता है या फिर हमारा क्या आता है, यहाँ पे फॉल्स आता है। आप यहाँ पे लिख रहे हैं i is equal to eight, तो इसका मतलब क्या है, आपने i को एट वैल्यू को असाइन कर दिया। आपने यहाँ पे लिखा j is equal to twenty four, तो आपने यहाँ पे ट्वेंटी फोर जो है वो j को असाइन कर दिया। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर आप असाइनमेंट कर रहे हैं, यहाँ पे आप कोई कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे इस तरीके से लिखते कि if i is equal to equal to eight and j is equal to equal to twenty four, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही होती और आपका प्रोग्राम प्रॉपरली रन करता। लेकिन यहाँ पर क्या है, एक प्रोग्रामेटिक एरर है। जब आप इस प्रोग्राम को रन कराएँगे तो यहाँ पर एरर शो होगी। एरर किस तरीके की आएगी, यहाँ पे लिखे आएगा एक्सप्रेशन सिंटैक्स एरर। स्टूडेंट्स इस प्रोग्राम को दोबारा देखिए। सबसे पहले हमने फाइल को इंक्लूड किया, हमने दो वेरिएबल्स बनाए। वेरिएबल्स बनाने के बाद में हमने यहाँ पर if conditions लगाई। एक एरर और है यहाँ पे। देखिए जब आप इफ़ में ये चीज़ें चेक कर रहे हैं तो आपको इसको कहीं ना कहीं ब्रैकेट्स के इनसाइड, होल ब्रैकेट्स के इनसाइड आपको रखना पड़ेगा इन चीज़ों को। तो यहाँ पे ये आपको एरर देखने को मिलेगी। हम यहाँ पे असाइनमेंट नहीं करते हैं कंडीशन में। कंडीशन पे हमेशा हम क्या करते हैं, रिलेशनल ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। Now students अब हम एक प्रोग्राम और देखते हैं। देखिए मेरे पास में एक प्रोग्राम है, आपको चेक करना है find out the error if any in the below program. आपको ये बताना है कि जो नीचे प्रोग्राम लिखा हुआ है इसमें कोई एरर है या नहीं है। आपने सबसे पहले फाइल को इंक्लूड किया, मेन फंक्शन की डेफिनेशन लिखी, एक वेरिएबल हमने लिखा j is equal to one, इसमें हमने वन को सेव किया। नाउ यहाँ पर हम प्रोग्राम में स्विच और केस बना रहे हैं। देखिए मैंने आपको बताया है कि जहाँ पर हमारे पास में मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं वहाँ पर हम स्विच केस का यूज़ करते हैं।
स्विच में हम एक्सप्रेशन पास करते हैं और इस एक्सप्रेशन का केसेस के साथ में क्या होती है, मैचिंग होती है। अगर एक्सप्रेशन और केस मैच हो जाते हैं तो पर्टिकुलर जो भी ऑप्शन के पास में वैल्यू होती है या जो स्टेटमेंट होती हैं वो रन कर जाती हैं, और अगर ऐसा नहीं होता है तो केसेस के साथ में मैच होता रहता है और लास्ट में आपके पास में क्या आता है, एक डिफ़ॉल्ट केस आता है। तो यहाँ पे जे की वैल्यू कितनी है, वन है। सबसे पहले क्या प्रिंट होगा, हेलो सी प्रिंट होगा, वन के साथ में इसकी मैचिंग हो जाएगी, फिर केस वन प्रिंट होगा और लूप आपका ब्रेक हो जाएगा। मैंने आपको बताया है, तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ इस प्रोग्राम में कोई भी एरर नहीं है, इस प्रोग्राम में कोई भी एरर नहीं आएगी। स्टूडेंट्स, आपको ये ध्यान में रखना है कि केस के साथ में हमेशा आप एक कांस्टेंट वैल्यू लेते हो। यहाँ पर हमारे पास में क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू आ रही है और इस कांस्टेंट वैल्यू को ही हम यहाँ पर सप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर कोई भी एरर नहीं है। एक बार इस प्रोग्राम को दोबारा देख लीजिए, आपको इस प्रोग्राम को किस तरीके से क्रिएट करना है। आप इसको रन कराएंगे, जब आप इस प्रोग्राम को रन कराएंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पर कोई भी एरर शो नहीं होगी। Now now students, अब मेरे पास में एक प्रोग्राम है, find out the error if any in the while loop of below program. आपको चेक करके बताना है कि यहाँ पे जो हमने वाइल लूप लगाया है इसमें कोई एरर है या नहीं है। स्टूडेंट्स, तो जो मैंने आपको वाइल का सिंटेक्स बताया है उसमें मैंने आपको क्या बताया है कि हम वाइल लिखते हैं, वाइल के इनसाइड हम क्या कंडीशन लिखते हैं और कंडीशन के इनसाइड हम यहाँ पे क्या लगाते हैं, स्टेटमेंट्स लगाते हैं। अगर ये स्टेटमेंट्स यूज़ सही हैं, कंडीशन सही है तो स्टेटमेंट रन करती हैं। नाउ देखिए यहाँ पर आपने इनिशियलाइजेशन तो कर दिया जे इक्वल टू वन, लेकिन इस प्रोग्राम को देखकर ही मुझे पता चलता है कि आपने यहाँ पे वाइल के इनसाइड कुछ भी नहीं लगाया है। तो it means एक ऐसा लूप बन जाएगा आपका एक, यहाँ पे आपकी एरर शो हो जाएगी, ठीक है, कंपाइलेशन एरर आ जाएगी यहाँ पे कि आपने कोई कंडीशन का यूज़ ही नहीं किया है, और जो भी स्टेटमेंट इसके इनसाइड होंगी वो आपकी क्या करेंगी, रन नहीं करेंगी, क्योंकि कंडीशन हमारे पास में है ही नहीं। ये कंपाइलेशन एरर है। आप इस प्रोग्राम को दोबारा देखिए, जब इस प्रोग्राम को आप रन कराएंगे, हमने एक फ़ाइल को इंक्लूड किया, मेन फंक्शन की डेफिनेशन लिखी, एक जे नेम का वेरिएबल बनाया जिसके इनसाइड हमने वन को सेव किया, वाइल के इनसाइड हमने केवल स्मॉल पेरेंथेसिस का यूज़ किया, लेकिन हमने यहाँ पर कोई भी कंडीशन स्पेसिफाई नहीं करी।
कंडीशन नॉट स्पेसिफाइड. तो कंडीशन यहाँ पे स्पेसिफाइड है नहीं, तो सीधी सी बात है यहाँ पे एक कंपाइलेशन एरर आएगी। तो हमने कुछ प्रोग्राम्स देखे जिसमें कि हमने एरर को फाइंड आउट करना सीखा कि हम किस तरीके से एरर को फाइंड आउट करेंगे। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये पांचों प्रोग्राम्स समझ में आए होंगे। धन्यवाद।